नमस्कार दोस्तों, कैशे हो आप, आशा करते हैं महाकाली की किरपा से, आप सब लोग बिलकु ठीक होंगे आज मैं आप सब को दो अक्तूबर मातमा गांदी की जैन्ती पर हार्दिक सुप कामने देना चाता हूँ आज मेरे पास कुछ समय बच्चा हुआ था, जो के मैं आज आपको भैरो बाबा खा एक ऐसा मंतर बताने जा रहा हूँ कि जिस के प्रभाव से, जिस मंतर के प्रयोग से, आप किसी की बंदी हुई विद्या को भी खोल सकते हो किसी के कामकाज को भी खोल सकते हो, आप कोई भी काम निकलवा सकते हो इस भैरो मंतर से, ये बहुती तेज मंतर है ये मंतर आपको किसी किताब में, किसी किंदर जाल में, ये किसी गरंथ में नहीं मिलेगा मेरे पास जितने भी मंतर है कोई भी किताबों के मंतर नहीं है मेरे पास सब मेरे गुरु के दियो हुए मंतर है आज मैं आप सब को भैर बाबा का वो मंतर बताऊंगा जिससे आप उससे किसी की बंदी हुई विद्या भी खोल सकते हो किसी की बंदी हुई चोंकी भी खोली शक्ते हो पहले आप इसकी विदी सुने इस मंतर को आप किसी भी इतवार को या किसी भी सनिवार को रातरी 11 बजे के बाद 108 बार जाप करना है सबसे पहले आपने क्या करना है किसी भैरो मंदर में जाकर एक बोतल सराव थोड़ी सी भकरे की कलिजी पांच लड़ू पांच गुलाब के फूल एक मिठा पान भेरा बाबाजी को भोग दे फिर उसके बाद रातरी ग्यारा बजी के बाद इस मंतर को 108 बार चाप करे इस मंतर का जाप आपको लगातार ग्यारा दिन तक करना है और इन ग्यारा दिनों के बीच में दो सनिवार आएंगे उन दोनों सनिवार को आपने फैरो बाबाजी के मंतर में भोग देखे आना है फिर ये मंतर आपका सिध हो जाएगा आपको जब भी कोई प्रेव करना हो तो इस मंतर को पीली सरसो पे या राई पे ग्यारा बार पढ़के फूख मारे और जिसकी विद्या बंदी होई है उसके उपर डाल दें उसकी विद्या खुल जाएगी उसकी चोंकी खुल जाएगी इस बात की मैं पूरी गरंटी देता हूँ इसको ध्यान से करे अब मैं आपको मंतर बताने जा रहा हूँ काला भैरो चिटा भैरो भैरो मेरा रंग बिरंगा गल विच मुंडो की माला हाथ विच मद का प्याला मुख में कलीजी सिर पे जटा पाउ में घुंगरू बाजे जा समसान में किलकारी मारिये लंका देही ड़ा कासी नगरी के हे काल भैरो मेरे काम देव स्वार हाजी रोकर काम कर महाकाली के पूत गुर गोरखनाजी के शिशे शिशंकर के पुत्र काम स्वार हाजी रोकर दुहाई कालगा माई की दुहाई नव दुरगा की दुहाई मचंदरनात की दुहाई है तुझे तेरे गुर गोरखनात की दुहाई है नव नाचुरासे सिद्ध की दुहाई दुहाई है दुहाई है यह मंतर है दोस्तों कि इस मंतर को अगर आपने शिद्ध कर लिया शिद्ध करने के बाद 11 barch राई पे या पिली शर्षों पे 11 barch पढ़ कर दोसकी विद्या ऊसे वक्त खुल जाएगी और वें अपनी दुबारा से चोंकी चला सकेगा दोस्तों मैं आप सबको बार बार यही काऊंगा कोई भी मंतर हो कोई भी साधना हो बिना गूरु के ना करे गूरु की इजाज़त लेकर करे गूरू की इजाज़त के बिना बिलकुल बिना करे शुरक्षा घेरा बना करे गूरू के मंतर का जाब करकर ही करे और गूरू भी आपका कोई काबिल ही होना चाहिए किसी काबिल गूरू की सरण में जाकर ही दिख्षा ले मैं उन सब भेनों का मैं उन सब भाईयों का मैं उन सब माताओं का दिल से हार्दिक हविनंदन करता हूँ जिनों ने मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब किया है दोस्तो माताओं और भेनों मुझे आपका ऐसे भरपूर प्यार मिलता रहे ताकि मैं आप सब लोगों के लिए नए नए वीडियो अपलोड करता रहूँ भन्यवाद दोस्तो